सुना नहीं कृपया अपनी पूछ अठाईए पूछ अठाईए अरे राम का नाम लो भाई मुझे वश्राम करने दो पूछ अठाते हो के अठा कर फेंग दू कहा ना भाईया राम का नाम लो पूछ अठाते हो के मैं अठाऊँ हाटादो भईया, हाटादो हाटादो भईया, मेरी ये बड़ी पुरानी अभिलाशा है, कि कोई मेरी पूँश हटा दे मेरे सपने को साकार कर दो भईया, इतने तो हटे-कटे हो, एक पूँश नहीं हटा सकते हटाओ, हटाओ, हटाओ मैं क्शमा चाहता हूँ हर राम का नाम लो भईया, पूँश लांकर चले जाओ ना चला कैसे जाओ, आप कोई साधारन वानर तो है नहीं, अपना परिचय दीजिए और अपने दर्शन दीजिए राम का नाम लो कुंती पुत्र, सेवक के दर्शन करके क्या करोगे, स्वामी के दर्शनों की अभलाशा करो तो आप शिरी राम भक्त पवन पुत्र हनुमान हैं जए शिरी राम पवन तने संकट हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहित रदय बसहु सुर्भूप रदय बसहु सुर्भूप यदि मैं पवन पुत्र हनुमान नहीं होता तो तुम्हें बार-बार भाई क्यों कहता किन्तु आप मुझे इस दशा में क्यों मिलें तुम्हें ये शिक्षा भी तो देनी थी आनुज के निर्बल और विद्ध का आदर करना चाहिए और तुम्हें ये भी सिखाना था कि जो आँखें देखती हैं केवल उतना ही सत्ते नहीं होता सत्ते हरांग से बड़ा होता है तुमने देखा कि एक वृद्ध वानर लेटा हुआ तुम्हारी बाहों के कसबल को चुनौती दे रहा है और तुमने चुनौती स्विकार कर ली क्या पता है अपनी जीवन यात्रा में तुम्हें किस मारग में किस सुरूप में कौन मिल जाए क्षमा चाहता हूँ अब कभी ऐसी भूल नहीं होगे अच्छा अब तुम जाओ हमारा निवास यहां से अधिक दूर नहीं आप वहां चलकर विश्राम कीजिए और मेरे भाईयों को भी आशीरवाद दीजिए मेरा आशीरवाद तो सदायर तुम लोगों के लिए है तो चलकर हमें युद्ध निती समझाइए क्योंकि हम एक महा युद्ध की तयारी कर रहे हैं आपने तो रावन मेगनाद और कुमकर्ण जैसे युद्धाओं को हराया है मैंने युद्ध अवश्र किया था अनूज परंतु जीत हुई थी शिरी राम की सत्य और असत्य के संग्राम में दोनों ही और से लड़ते तो युद्धा ही हैं परंतु विजए सत्य की होती है और पराजै असत्य की इसलिए सत्य को पैचानो और उसे दोनों ही हाथों से पकड़े रहो यही युद्ध निती है तो क्या आप सत्य और सत्य के युद में सत्य के और से युद नहीं करेंगे ये युग मेरे युद करने का नहीं परंतु मेरा अशीरवाद तुम लोगों के द्वज के साथ सदायव रहेगा महाँ भाला महाँ भाला महाँ भाला